Hello to all of you, welcome to Ankit sir YT classes. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ नए नए कॉन्सेप्ट सिखाऊँगा मैथ्स के और उसकी प्रैक्टिस शीट्स भी आपको दूँगा, जिससे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं उन क्वेश्चंस की। आप पीडीएफ और जो भी आपके डाउट्स वगैरह हैं वो आप मुझसे पूछ सकते हैं telegram channel से जुड़ के, अंकित सर वाईटी क्लासेस के। इसका लिंक जो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। इस सीरीज का मैंने नाम दिया है Maths Score Booster, जो कि आपकी मैथ्स में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। आज डे फोर की क्लास है, day one, day two, day three की क्लासेस हो गई हैं, आपको वो यूट्यूब चैनल पे मेरे मिल जाएगा। आज के इस पहले क्वेश्चन में हम पढ़ते हैं, बोला गया है कि प्रिंसिपल हमारे पास, मतलब कि मूलधन हमारे पास आठ हज़ार है, रेट बीस परसेंट का है, टाइम एक साल का है, हमें compound interest minus simple interest बताना है if rate is compounded quarterly. याद रखना जो रेट है वो क्या हो रहा है, क्वार्टरली कंपाउंडेड हो रहा है, ठीक है। अब मैंने इससे पहले वाले वीडियो में कंपाउंड इंटरेस्ट जो करवाया था उसमें मैंने बताया था कि तीन मेथड होते हैं, ट्री मेथड, रेशियो मेथड और एक सक्सेसिव मेथड। मैंने सक्सेसिव मेथड उस वीडियो में नहीं करवाया था, मैं इस वीडियो में आपको सक्सेसिव मेथड से क्वेश्चंस करके दिखाऊँगा। अब यहां पर बोला गया है कि कंपाउंडेड क्वार्टरली, मतलब हमें क्या करना है, रेट को, जो भी हमारा रेट होगा उसको फोर से डिवाइड कर देना है, तो कितना आ गया, फाइव परसेंट का। वन ईयर, वन ईयर में कितने क्वार्टर होंगे, तो वन ईयर में होंगे चार क्वार्टर, ठीक है, तीन तीन महीने पर। मतलब कहने का ये है कि हमें पांच परसेंट का ब्याज चार बारी लगाना है, ठीक है, पांच परसेंट का ब्याज चार बारी लगाना है। अब इस क्वेश्चन को हम रेशियो मेथड से भी कर सकते हैं और अदर मेथड से भी कर सकते हैं, बट मैं यहां पर कोशिश करूंगा कि आपको सिंपल और इजी वे में बताऊं। ध्यान से समझना, हमें निकालना क्या है, compound interest minus simple interest. यहां पर मैं रेशियो मेथड बता दे रहा हूं, सॉरी यहां पे मैं सक्सेसिव मेथड बताऊंगा। यहां पे मैं आप लोगों को सक्सेसिव मेथड बताऊंगा। देखो सक्सेसिव मेथड में हमें करना क्या है, पांच परसेंट है वो भी कितनी बारी, चार बारी, तो पांच परसेंट हमें चार बारी कर लेना है, ठीक है। अब हमें सक्सेसिव निकालना है। सक्सेसिव कैसे होता है, अगर दो चीजें हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एक्स परसेंट और वाई परसेंट, इसका हमें सक्सेसिव चाहिए, तो हम क्या करते हैं, फॉर्मूला होता है x plus y plus X Y upon hundred. वहीं अगर तीन चीजें एक्स परसेंट, वाई परसेंट और जेड परसेंट, हमें इन तीन का सक्सेसिव निकालना है। तो हम फॉर्मूला लगाएंगे x plus y plus z plus X Y plus Y Z plus Y Z plus Z X upon hundred. उसके बाद X Y Z upon ten thousand. ठीक है, तो ये फॉर्मूला है अगर दो है और तीन है तो, बट यहां पर तो क्या है, चार है। ठीक है, तो हम चार वाले में करेंगे क्या, हम दो दो करके भी निकाल सकते हैं, तीन तीन करके भी निकाल सकते हैं। तो मेरे को दो दो करने में इजी है, मैं इन दोनों का सक्सेसिव निकाल ले रहा हूं, फिर इन दोनों का सक्सेसिव निकाल लूंगा। तो इन दोनों को सक्सेसिव निकालेंगे हम तो आएगा पांच प्लस पांच प्लस पांच गुणा पांच पच्चीस बटे सौ, यहाँ पे आएगा टेन पॉइंट टू फाइव। और यहाँ पे करेंगे तो यहाँ पे भी क्या आएगा, टेन पॉइंट टू फाइव। अब इन दोनों का सक्सेसिव निकाल लो तो टेन पॉइंट टू फाइव और टेन पॉइंट टू फाइव को प्लस करेंगे और प्लस इन दोनों का मल्टीप्लाई। जब मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो यहां पे आ जाएगा पच्चीस और एक सौ दो को एक सौ तीन से एक जीरो पाँच जीरो छः अपॉन में यहाँ पे दो पॉइंट है, चार हो गए और दो और पॉइंट लगाना है, वन पॉइंट जीरो कुछ आएगा। प्लस कर देंगे इनको, दस पॉइंट पाँच प्लस वन पॉइंट जीरो, जीरो पाँच है ना, आगे जीरो जीरो चल रहा है तो मैं जीरो पाँच ही रहने दे रहा हूँ, अप्रोक्सीमेशन हम निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे आ जाएगा ग्यारह पॉइंट पाँच पाँच। ठीक है, अब ग्यारह पॉइंट पाँच पाँच परसेंट है क्या, कंपाउंड इंटरेस्ट। और अगर मैं बात करूं सिंपल इंटरेस्ट की, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है, फॉर्मूले का, मैं इसको रब कर रहा हूं। तो ये आ गया कंपाउंड इंटरेस्ट का हमारा रेट। अब हम निकालते हैं सिंपल इंटरेस्ट का। तो सिंपल इंटरेस्ट की अगर मैं बात करूं तो वो तो बीस परसेंट पर ईयर है ही एक साल का, तो यहाँ पे बीस परसेंट ही रहेगा।
तो यहाँ पे आएगा बीस पॉइंट पाँच, ठीक है, ये आ जाएगा इक्कीस पॉइंट पाँच पाँच, गलत था। अब अगर मैं परसेंटेज की बात करूं तो यहाँ पे सी आई माइनस एस आई जो है वो कितना आया, एक पॉइंट पाँच पाँच परसेंट। अब हम क्या निकालेंगे, रेट में निकालना है, आठ हजार का निकाल लेंगे, वन पॉइंट फाइव फाइव परसेंट, नीचे हटा के दो जीरो, यहाँ पे दो जीरो और तीन जीरो से तीन जीरो खत्म हो गया, दो से काटेंगे चार, दो से काटेंगे पाँच, पाँच से काटेंगे थर्टी वन, तो ये आएगा एक सौ चौबीस, ठीक है। एक सौ चौबीस पॉइंट आगे कुछ होगा तो हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पे क्या रहेगा, राइट रहेगा, ठीक है, एक सौ चौबीस पॉइंट पाँच, क्योंकि हमने यहाँ पे अप्रोक्सीमेशन माना है ना, उसकी वैल्यू तो ज़्यादा ही थी, है ना, तो इस वजह से यहाँ पे एक सौ चौबीस पॉइंट कुछ कुछ आएगा। ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट है। इसको आप रेशियो मेथड से भी कर सकते हैं और आप रेशियो मेथड से एक बार ट्राई करना, और नहीं हो पाए मुझे आप बता देना कमेंट करके, मैं उसको सॉल्व करवा दूंगा रेशियो मेथड से भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें बोला गया है कि प्रिंसिपल हमें बताना है, मूलधन बताना है, और रेट अगर पहले साल का पाँच परसेंट है, दूसरे साल का चार परसेंट है और तीसरे साल का तीन परसेंट है, और कंपाउंड इंटरेस्ट हमें पता है और टाइम पता है तीन साल का, तो हमें बताना है प्रिंसिपल क्या होगा। देखो समझना बात को, यहाँ पे पाँच परसेंट है, चार परसेंट है और तीन परसेंट है, ठीक है, अलग अलग परसेंटेज आ गया। इसको भी मैं यहाँ पे सक्सेसिव मेथड से बताऊंगा। तो अगर तीन वाला है तो अभी भी मैंने फॉर्मूला बताया था कि कैसे करना है, तीनों को पहले प्लस कर दो, पाँच चार और तीन प्लस आपस में गुणा, चार गुणा तीन प्लस तीन गुणा पाँच अपॉन में सौ प्लस पाँच चार और तीन बटे दस हजार। अब इसको सॉल्व करते हैं, नौ और तीन बारह, यहाँ पे आएगा बीस, बारह, बत्तीस और पंद्रह, बत्तीस और पंद्रह फोर्टी सेवन, तो जीरो पॉइंट फोर सेवन। यहाँ पे करेंगे पाँच चौक बीस, जीरो से जीरो कटेगा तो जीरो पॉइंट जीरो जीरो सिक्स, बारह पॉइंट चार सात छः परसेंट ये हमारा कंपाउंड इंटरेस्ट आया, ठीक है, तीनों का मिलाकर, और हमें ये चीज़ गिवन है पहले से ही, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, प्रिंसिपल मल्टीप्लाई जो हमारा रेट है वो is equal to compound interest, ठीक है। तो प्रिंसिपल नहीं पता, रेट हमें पता लग गया बारह पॉइंट चार सात छः परसेंटेज का, और यहाँ पे कंपाउंड इंटरेस्ट हमारा कितना है? One two four seven six. Point हटाएँगे, नीचे लगाएँगे तीन ज़ीरो और परसेंटेज हटा के दो ज़ीरो और। अब ये पूरा सेम सेम है, कट जाएगा तो P is equal to आ जाएगा वन लाख, ठीक है, जो कि हमारा ए ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल क्या रहेगा, राइट रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा। अब ये हमारा एक इंस्टॉलमेंट का क्वेश्चन है कंपाउंड इंटरेस्ट में। ऐसे ही सिंपल इंटरेस्ट का भी इंस्टॉलमेंट होता है, वो मैं आगे की वीडियो में बताऊँगा। इस क्वेश्चन में बोला गया है कि एक आदमी ने बोरो करा पच्चीस हजार दो सौ बीस रुपये बैंक से और प्रॉमिस करा कि वो पे करेगा इसको, इस अमाउंट को तीन इक्वल एनुअल इंस्टॉलमेंट में, ठीक है, तीन बराबर वार्षिक ब्याज इंस्टॉलमेंट में, और रेट परसेंट होगा पाँच परसेंट। हमें बताना है कि ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू कितनी होगी। देखो इंस्टॉलमेंट अगर तुम्हारा कंपाउंड इंटरेस्ट में होगा तो तुम कैसे करोगे क्वेश्चंस? पाँच परसेंट की पहले फ्रैक्शन वैल्यू बना लोगे, वन अपॉइंट ट्वेंटी आता है, प्रिंसिपल लिखना है, अमाउंट लिखना है, बीस इक्कीस पहले साल का। फिर क्या करना है, दूसरे साल में इसी का स्क्वायर कर देना है, ठीक है, मतलब इसी को बीस से मल्टीप्लाई कर देना है, तो यहाँ पे आ जाएगा चार सौ और यहाँ पे आ जाएगा चार चार एक, ठीक है। फिर उसके बाद तीसरे साल तक अगर जाएँगे हम तो यहाँ पे आ जाएगा, इसको दोबारा बीस से गुणा करना है तो आठ हजार, रेशियो इक्कीस का होता है नौ दो छः एक। अब हमें क्या करना है, अमाउंट को सेम बनाना है क्योंकि हमें तो यही पे करना है हर साल, ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पे इक्कीस से गुणा करेंगे और यहाँ पे चार सौ इक्कीस से, तो यहाँ पे जब चार सौ इक्कीस से करा है, यहाँ पे भी चार सौ इक्कीस से करेंगे, यहाँ पे इक्कीस से करेंगे, तो कुल मिलाकर यहाँ पर आ जाएगा आठ आठ दो जीरो, यहाँ पे आ जाएगा आठ चार डबल जीरो, यहाँ पे आठ हजार आ जाएगा, और यहाँ पे nine two six one, nine two six one, nine two six one. अब अगर मैं बात करूँ टोटल की तो यहाँ पे हो जाएगा टोटल आठ चार बारह पच्चीस, ठीक है। अब ये प्रिंसिपल है टोटल, और हम इनको जब प्लस करेंगे, वैसे प्लस करने की जरूरत नहीं क्योंकि हमसे पूछा गया है ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू ही पूछी गई है, तो प्रत्येक इंस्टॉलमेंट की वैल्यू ही हमें निकालनी है एक की। अब ये जो है प्रिंसिपल हमें गिवन पच्चीस दो दो जीरो की ही है बराबर, तो वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे भी वन से मल्टीप्लाई करके कितना जाएगा नाइन टू सिक्स वन का।
इक्वल इंस्टॉलमेंट आ जाएगा, जो कि हमारा सी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल क्या है, राइट है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन एवरेज का है और ये कंबाइंड या ग्रुप एवरेज होता है, ठीक है। इसका कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, ध्यान से समझना। ग्रुप एवरेज का निकालने का डेविएशन से भी कर सकते हैं हम और अदर मेथड भी हैं इसके, बट डेविएशन एक बेस्ट मेथड है। तो डेविएशन मेथड यहाँ पे मैं सिखाऊंगा आप लोगों को। क्वेश्चन में बोला गया है कि 40 स्टूडेंट्स हैं एक क्लास में, जिसमें से 60% लड़कियां हैं और लड़कियों का जो एवरेज है वो है 72 और लड़कों का जो एवरेज है वो है 54। हमें बताना है कि होल क्लास, पूरी क्लास का एवरेज कितना होगा। देखो अगर ऐसा कोई भी क्वेश्चन है तो हमें नंबर लिखना होता है कि मतलब जो भी है वो कितने हैं, उनका एवरेज लिखना होता है और यहाँ पर बीच में जो आएगा वो आएगा होल एवरेज, ठीक है। अब नंबर जो है वो हम रेशियो में लिख सकते हैं, नंबर हम रेशियो में लिख सकते हैं, बट एवरेज का हम रेशियो नहीं लिख सकते, ठीक है। तो याद रखना नंबर को हम रेशियो में लिख सकते हैं, तो हम रेशियो जो है वो सिंपलेस्ट फॉर्म होता है, तो क्यों ना मैं रेशियो में ही चीजें सॉल्व करूं, है ना। एक्चुअल नंबर मानने की जरूरत नहीं है, यहां पर एक्चुअल चीज मानने की जरूरत नहीं है, यहां पर एक्चुअल ही मानना पड़ेगा, ठीक है। तो 60% लड़कियां हैं, तो अगर 60% लड़कियां हैं, गर्ल्स हैं, तो बॉयज कितने होंगे, 40%। अगर मैं दोनों का रेशियो बनाऊंगा तो क्या आ जाएगा, three ratio two, three ratio two, मतलब गर्ल्स और बॉयज। अब एवरेज की बात करूं तो गर्ल्स का एवरेज कितना है, 72 है, और बॉयज का एवरेज कितना है, 54 है। अब होल एवरेज निकालना है, ठीक है। होल एवरेज क्या कर सकते हो, दोनों को मल्टीप्लाई करके फिर 5 से डिवाइड भी कर सकते हो, वो भी मेथड है। नहीं तो मैं डेविएशन मेथड सिखा रहा हूँ, ध्यान से समझना कि कैसे निकालेंगे। जो सबसे लोएस्ट है, ठीक है, 54, वो लिखो प्लस। अब ये देखो कि 54 से कितना ज्यादा है, ये 54 से ये कितना ज्यादा है, तो ये 54 से 18 ज्यादा है, लेकिन 18 कितने में ज्यादा है, 3 में ज्यादा है, गुणा 3, और ये बटेगा सब में पांचों में, ये बटेगा पांचों में, ठीक है। अब हमें बस इतना ही सॉल्व करना है, आ जाएगा हमारा आंसर। अट्ठारह तिया चौवन, चौवन को करेंगे 10.8, मतलब 64.8 हमारा बिल्कुल राइट आंसर है, बी ऑप्शन, ठीक है। मैं यहाँ पे एक और बार रिपीट कर दे रहा हूँ चीज़ों को, ध्यान से समझना। हमें क्या करना है, जो सबसे कम एवरेज वाला होगा वो लिखना है, प्लस हमें देखना है यहाँ पर कि कितना ये ज्यादा है, 18 ज्यादा था, और कितने में ज्यादा है, 3 में, तो 3 बटे में जो ये ज्यादा है ये सब में बटेगा, ठीक है, ये सब में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा, बटेगा। 3 और 2 5, ये तीन और दो पाँच करके आया। इसको सॉल्व करेंगे तो 64.8 हमारा बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, एक क्लास में 50 बच्चे हैं जिसमें से 40% लड़कियां हैं और पूरे क्लास का एवरेज हमें अब गिवन है 64.4 और जो बॉय का एवरेज है वो है 62। हमें बताना है कि एवरेज मार्क्स ऑफ गर्ल्स कितना होगा। देखो यहाँ पर बॉयज और यहाँ पे गर्ल्स लिख देता हूँ। बॉयज का हमें एवरेज पता है, ठीक है, 62, गर्ल्स का हमें एवरेज नहीं पता और होल एवरेज पता है 64.4। और अगर मैं रेशियो की बात करूं तो गर्ल्स अगर 40% है तो बॉयज कितने होंगे, 60%, तो रेशियो क्या आ जाएगा टू रेशियो थ्री, मतलब यहाँ पे बॉय का 3 है और गर्ल्स का 2 है, ठीक है। इन दोनों को अगर मैं माइनस करता हूं तो यहाँ पे आ जाएगा 2.4। अब अगर 2 2.4 के बराबर है तो 1.2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यहाँ पे भी 1.2 से क्या आ जाएगा 3.6, 3.6 इन दोनों को प्लस कर दो आ जाएगा 68, ठीक है, जो कि हमारा यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है, ठीक है। ये मैंने यहाँ पे एलिगेशन लगाया है। अब मैं यहाँ पे एक डेविएशन का ही भी करके दिखा देता हूँ तुम लोगों को। बॉयज और गर्ल्स है, बॉयज और गर्ल्स का रेशियो थ्री रेशियो टू है। बॉयज का एवरेज जो है वो है 62 और गर्ल्स का हमें नहीं पता और होल क्लास का पता है 64.4। हमें क्या करना है, हमें देखना है कि ये 64.4 से कितना कम है, ठीक है। देखो 64.4 लिखना है यहाँ पर, 64.4 से कितना कम है, 2.4 कम है, ठीक है, 2.4 कम है, तो होल मिलाकर कितना कम हो गया, 2.4 मल्टीप्लाई 3 कम हो गया। अब ये जो गर्ल्स हैं इसको मेंटेन करने के लिए ये जो है ज्यादा लाना पड़ेगा, ठीक है, तो हम प्लस करेंगे। यहाँ पे याद रखना अगर माइनस है तो यहाँ पे प्लस, यहाँ पे माइनस, सॉरी प्लस होगा तो यहाँ पे माइनस, और ये किसमें कौन लाएगा, ये गर्ल्स लाएंगी, करेंगे तो भी कितना आ जाएगा 68 हमारा राइट आंसर है। तो या तो इससे करो या तो इससे करो, मेरे ख्याल से अगर होल दिया हुआ है तो ये लगाना बेस्ट रहेगा, ठीक है। और अगर होल नहीं देके होल गिवन होल पूछा गया है कि पूरे क्लास का बताओ तो ये वाला ज्यादा बेस्ट रहेगा, ठीक है। बाकी आपके पास जो भी ऑप्शन है वो आप कर सकते हैं, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही रखता हूं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।